आप सभी अपने घर में अपने अपने तरीके से भिंडी की सब्ज़ी बनाते ही होंगे, लेकिन एक बार मेरे तरीके से ये प्याज और भिंडी की सब्ज़ी बनाइएगा, जो बहुत ही टेस्टी बनती है, बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनती और खाने में बहुत मज़ेदार लगती है। तो सबसे पहले मैंने आधा किलो भिंडी ली है, इन्हें अच्छे से धो लिया और कपड़े पर रखकर अच्छे से पोंछ लिया। भिंडी में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, धोकर पोंछना ज़रूर। अब आपको भिंडी के आगे और पीछे का हिस्सा कट करना है और इसके इस तरह टू पीस करने हैं। अगर भिंडी बहुत ज़्यादा बड़ी है तो आप इसे बीच में से भी कट कर सकते हैं, लेकिन छोटी भिंडी को इसी तरीके से कट करना है। तो ये देखिए, जो छोटी भिंडी है उनके दो हिस्से किए हैं और जो बड़ी भिंडी है ना, उनका आगे पीछे का हिस्सा निकाल कर इस तरीके से इन्हें चार भागों में कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये सारी भिंडी काट कर तैयार कर ली हैं। अब भिंडी के साथ ही ना हम इस सब्जी में डालने वाले हैं प्याज। तो मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह लच्छों में कट करके लिया है। देखिए, इस तरीके से हमने बारीक लच्छे कट किए हैं। अब गैस पर रखिए एक कढ़ाई और इसमें डाल दिया है सरसों का तेल। ये सब्जी ना सरसों के तेल में बहुत ही टेस्टी बनती है। तेल के गर्म होने के बाद आधा चम्मच अजवाइन डाल दिया है। दो तीन पिंच इसमें हींग ज़रूर डालें। मीडियम फ्लेम पर अजवाइन और हींग को भून लेना है।
अब यहाँ पर जो प्याज मैंने काट के रखा था, इसमें से थोड़ा सा प्याज अलग रख दिया है और बाकी का सारा प्याज तेल में डाल दिया है। चार पांच लहसुन की कलियाँ भी बारीक कट करके इसमें डाल दी हैं। मीडियम फ्लेम पर इसे हम लगातार चलाते हुए थोड़ा सा भूनेंगे। प्याज को ना बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, बस इस तरह हल्का सा भूनने के बाद इसमें दो हरी मिर्च बारीक कट करके डाल दें, एक चम्मच डालें हल्दी पाउडर और अच्छे से मिक्स करें और इसे थोड़ा भून लें ताकि इसे हल्दी का कच्चापन निकल जाए और सब्ज़ी टेस्टी लगे। अब यहाँ पर जो भिंडी काट के रखी थी उन्हें कढ़ाई में डाल देना है। अब भिंडी को अच्छे से मिक्स कर देना है। यहाँ पर आपको फ्लेम मीडियम रखना है, अभी लो फ्लेम बिल्कुल नहीं करना। अब भिंडी को अच्छे से ऐसे मिक्स करने के बाद इसमें जाएंगे कुछ मसाले। तो इसमें हमने डाल दिया है यहाँ पर डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच दरदरा पिसा हुआ सौंफ पाउडर। ये ज़रूर डालिएगा, इससे भिंडी की सब्ज़ी बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनती। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। मसालों को अच्छे से मिक्स कर देना है।
अभी फ्लेम हमने मीडियम रखा है, लगातार चलाते हुए डेढ़ दो मिनट तक इसे ऐसे ही कुक करेंगे और उसके बाद आप इसे कवर करेंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच रखेंगे और इसे हम चार पाँच मिनट कुक करेंगे। बीच बीच में एक दो बार आप इसे जल्दी जल्दी चला दीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए जो भिंडी है ना, वो लगभग फिफ्टी परसेंट तक कुक हो चुकी हैं। तो बस इस स्टेज पर अब आपको इसमें नमक डालना है।
सारे मसाले आपको पहले ही डाल देने हैं, लेकिन नमक लगभग 50 परसेंट भिंडी के कुक होने के बाद ही डालें। इस तरह भिंडी चिपचिपी नहीं बनती। नमक मिक्स करने के बाद इसे ढक दें। अब इसे लो फ्लेम पर ढककर अच्छा सॉफ्ट होने तक कुक करें। अब मैंने सब्जी को ओपन किया है। भिंडी जो है वो अच्छी सॉफ्ट हो चुकी है, सब्जी बन चुकी है।
अब इस सब्जी में हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है। गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और अब इस सब्जी में आप डालें नींबू का रस, जिससे ये सब्जी और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगी। अगर आप नींबू का रस नहीं डालना चाहते तो आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालें। नींबू का रस डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये देखिए खिली खिली बहुत ही टेस्टी भिंडी प्याज की सब्जी है तैयार। इस सब्जी को आप बच्चों के टिफ़िन में भी पराठे के साथ उन्हें दे सकते हैं। बच्चे पूरा लंच फिनिश करके आएंगे। Recipe अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।